Hi guys, welcome back to our channel Rinki tutorial. This is me और Rinki and welcome to another exciting video. So guys, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ ये Beautiful makeup tutorial लेकर आई हूँ। जी हाँ, अगर आप भी इस तरीके से बहुत ही अच्छा सा मेकअप लुक क्रिएट करना चाहते हो किसी भी पार्टी, फंक्शन या फिर वेडिंग गेस्ट के लिए, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। पूरा स्टेप बाय स्टेप मैंने बताया है कि किस तरीके से आपको मेकअप करना है एंड प्रोफेशनल्स किस तरीके से मेकअप करते हैं। आज मैं इस वीडियो में आप लोग के साथ डिटेल में शेयर करूंगी। तो एक भी पॉइंट अगर आप मिस करते हो तो आपका मेकअप जो है वो काला पड़ जाएगा, फाउंडेशन जो है वो क्रीज करने लगेगा। तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, सबसे फर्स्ट आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है। मैं यहाँ पे क्लीन करने के लिए प्लम का Toner ले रही हूँ। आप चाहो तो गुलाब जल भी ले सकते हो, आपके पास जो अवेलेबल है आप उससे अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। फेस को क्लीन करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ में बढ़ेंगे जो कि है मॉइस्चराइज़र। जी हाँ, समर सीजन चल रहा है तो आपको यहाँ पे मॉइस्चराइज़र को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। मॉइस्चराइज़र हम ऑल स्किन पे लगाएंगे समर सीज़न में, लेकिन उसकी जो क्वांटिटी है उससे हमें क्या करना है, कम कर देना है और स्किन टाइप के अकॉर्डिंग हमें मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ये न्यूट्रोजीना का ब्राइट बूस्टर मॉइस्चराइज़र लिया जो कि बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है। ये मुझे मेरे मेकअप के प्रोडक्ट के साथ में एज अ फ्री सैम्पल मिला था, तो इस वजह से मैंने इसे ट्राई किया जो कि बहुत अच्छी लगी मुझे। तो मैं डेफिनेटली इसका बड़ा पैक मंगवाऊंगी। उसके बाद अब हम बढ़ेंगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ में जो है प्राइमर। प्राइमर आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अगर आप मॉइस्चराइज़र के बाद में डायरेक्टली फाउंडेशन को अप्लाई करते हो तो आपका फाउंडेशन जो है वो फट जाएगा, क्रीज करने लगेगा, ठीक है। तो इस वजह से आपको अच्छे से प्राइमर को अप्लाई कर लेना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ये इनसाइट कॉस्मेटिक्स का छोटू सा पोर मिनिमाइजिंग प्राइमर अप्लाई किया है जो कि बहुत ही अच्छी तरीके से आपके पोर्स को फिल कर देता है। प्राइमर को मैंने अप्लाई कर लिया है। अप्लाई कर लेने के बाद कुछ देर के लिए मैंने अपने फेस को छोड़ दिया है ताकि हमने जितने भी प्रोडक्ट्स को अप्लाई किया वो हमारे फेस पे अच्छे से सेट हो जाए, ठीक है। तो सेट हो जाने के बाद में मैंने यहाँ पे जो मेकअप आर्टिस्ट अपने मेकअप ब्राइड्स के लिए यूज़ करते हैं या फिर क्लाइंट के ऊपर यूज़ करते हैं वो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, जो कि है ये मार्स का इल्यूमिनेटिंग बेस। जी हाँ, अगर आपको ग्लोवी मेकअप पसंद है तो आप इस स्टेप को डेफिनेटली ट्राई करेंगे। अगर आपको मैट मेकअप चाहिए तो आप इस स्टेप को नहीं करेंगे, ठीक है। एंड आप देख सकते हो मैंने इसे अप्लाई किया है जिससे कि मेरा फेस जो है काफ़ी ज़्यादा ग्लोवी, काफ़ी खिला खिला लग रहा है। तो इसी वजह से ये सारे ट्रिक्स को अगर आप अपने मेकअप करते वक्त ऐड करोगे तो आपका जो मेकअप है बहुत ही ज़्यादा flawless एंड काफ़ी ब्यूटीफुल दिखेगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ में जो कि है हमारे फेस पे जितने भी डिस्कलरेशन होते हैं, डार्क स्पॉट्स होते हैं, पिंपल के स्पॉट्स होते हैं, तो उसे हमें हाइड करना होता है। डायरेक्टली हम फाउंडेशन को नहीं अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो उसे हाइड करने के लिए मैंने यहाँ पे इनसाइड कॉस्मेटिक्स का कलर करेक्टिंग पैलेट लिया है, उसमें से मैं अपने स्किन टोन से एक शेड डार्क का कंसीलर ले रही हूँ और उसी से मैं अपने जो हाईएस्ट पॉइंट पे मुझे पिगमेंटेशन दिख रही है उसे मैं हाइड कर रही हूँ, ठीक है। तो आपको भी इस तरीके से कर लेना है, जैसे कि मैं माउथ के अराउंड कर रही हूँ, आईज़ के नीचे कर रही हूँ, तो यूजुअली यहाँ पे ही क्या होता है, बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स या फिर पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो उससे हम अप्लाई कर लेने के बाद अब मैं यहाँ पे एक अपने स्किन से मिलता जुलता कंसीलर ले रही हूँ और उसे न्यूट्रलाइज करूँगी, ठीक है। अगर आप कलर करेक्टिंग करने के बाद में डायरेक्टली फाउंडेशन अप्लाई कर लेते हो तो आपका जो फाउंडेशन आपने अप्लाई किया है वो जल्दी ही ग्रे पड़ जाएगा, तो आपको कुछ देर वेट करना है। उसके बाद आप अपने कंसीलर को न्यूट्रलाइज करेंगे, उसके बाद में आप फाउंडेशन का एप्लीकेशन करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपने स्किन से मिलता जुलता शेड लेकर अच्छे से कंसीलर को ब्लेंड कर ले रही हूँ with the help of Damn Beauty sponge, ठीक है। तो जब भी आप फाउंडेशन या फिर कंसीलर को ब्लेंड करोगे तो आपको अच्छे से डैपिंग मोशन में उसे ब्लेंड करना है, रगड़ना नहीं है, नहीं तो वो आपके स्किन से हट जाएगा और अच्छे से ब्लेंड नहीं होगा, पैची दिखेगा, ठीक है। तो अच्छे से मैं यहाँ पे ब्लेंड कर लूँगी, उसके बाद फेस को कुछ देर छोड़ दूँगी सेट होने के लिए। तो फाउंडेशन के लिए मैं यहाँ पे मामा अर्थ का फाउंडेशन ले रही हूँ, जो कि एक ड्यूवी फाउंडेशन है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ये एग्जैक्ट मेरे स्किन टोन का है, तो इस वजह से मैं यहाँ पे इसे अप्लाई करूँगी और आप देखोगे बहुत ही अच्छा एक ये ग्लोवीनेस प्रोवाइड करता है आपके स्किन पे, ठीक है। तो आपको भी इसी तरीके से अच्छे से मेकअप के सारे स्टेप्स को फॉलो कर लेनी है। एंड आप देख सकते हो एग्जैक्ट मेरे स्किन टोन से ये मैच हो चुका है फाउंडेशन एंड मुझे ये फाउंडेशन बहुत ज़्यादा पसंद है। मामाअर्थ का फाउंडेशन बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट एंड काफ़ी अच्छा इसका कवरेज प्रोवाइड करता है। तो फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे हम। फाउंडेशन अप्लाई करने के बाद हम अपने फेस को कुछ देर के लिए छोड़ देंगे, कुछ सेकंड के लिए छोड़ देंगे ताकि फाउंडेशन हमारे स्किन में अच्छी तरीके से सेट हो जाए, ठीक है। अगर हम बैक टू बैक प्रोडक्ट्स को अप्लाई करेंगे तो हमारा जो मेकअप है वो जल्दी ही क्रीज कर जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आपको इस तरीके की गलती नहीं करनी है, आपको थोड़ा सा अपने मेकअप को सेट होने के लिए टाइम देना है, उसके बाद आपको प्रोडक्ट्स का एप्लीकेशन करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं अब कर रही हूँ कॉन्टोरिंग। जी हाँ, मैं यहाँ पे पहले आ, मैंने लिक्विड कॉन्टोर यूज़ किया है, उसके बाद मैं यहाँ पे पाउडर कॉन्टोर से इसे सेट कर रही हूँ। अगर आप किसी जगह पे जा रहे हो, जैसे कि वेडिंग गेस्ट पे मेकअप कर रहे हो, तो आपको एक हैवी लुक चाहिए, तो उस टाइम पे आप क्या कर सकते हो, कॉन्टोरिंग कर सकते हो, जिससे कि आपका फेस जो है काफ़ी अच्छी तरीके से एक स्ट्रक्चर में आ जाता है, ठीक है। तो इस वजह से मैं यहाँ पे कॉन्टोरिंग करके दिखा रही हूँ, आपको भी इस तरीके से कॉन्टोरिंग कर लेना है। उसके बाद मैं अपने फेस को थोड़ा सा लिफ्टेड दिखाने के लिए मैं यहाँ पे अपने फेस को हाईलाइट करूँगी कंसीलर के साथ में। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट अच्छा एक स्टेप है, ठीक है। तो आपको इसे अच्छे से देखना है। मैं बहुत ही लाइट यहाँ पे कंसीलर का एप्लीकेशन करने वाली हूँ, ठीक है, क्योंकि डस्की स्किन टोन पे अगर आप ज़्यादा कंसीलर अप्लाई करोगे तो आपका स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा पॉप अप एंड काफ़ी ग्रेइश लगने लगता है। तो इस वजह से आपको मिनिमम प्रोडक्ट्स का एप्लीकेशन करना है, ठीक है। अब लास्टली मैं अपने पूरे फेस को अच्छे से लूज़ पाउडर की हेल्प से सेट कर लूँगी। इसके बाद हम कोई भी क्रीम प्रोडक्ट अप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है। जब आप अपने फेस को सेट कर लोगे उसके बाद आपको क्रीम प्रोडक्ट्स नहीं अप्लाई करना है, नहीं तो आपका मेकअप जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो अब मैं यहाँ पे अंडर आई के नीचे बेकिंग कर रही हूँ। तो अगर आपको eye makeup बहुत अच्छी तरीके से करना आता है तो आपको बेकिंग नहीं करनी है। अगर आप ज़्यादा अच्छा लॉन्ग लास्टिंग मेकअप करना चाहते हो तो आप बेकिंग कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो भी फॉल आउट होगा उसे आपको कैसे रिमूव करना है, इस वजह से मैं यहाँ पे बेकिंग करके आपको दिखा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे लूज़ पाउडर से अपने आइज़ के नीचे बेकिंग किया है और अब मैं स्टार्ट करूँगी eye makeup. तो सबसे फर्स्ट आईब्रोज़ को आपको अच्छी तरीके से ड्रॉ कर लेना है, ओवर नहीं करना है, नेचुरल तरीके से अपने आईब्रोज़ को फिल कर लेना है। उसके बाद हम आईब्रोज़ के एजेस को कंसीलर की हेल्प से अच्छे से नीट एंड क्लीन कर लेंगे, जिससे कि हमारा जो आईब्रोज़ हम बना रहे हैं वो बहुत ही शार्प दिखेगा, ठीक है। आप देख सकते हैं काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है मेरा जो आईब्रोज़ मैंने बनाया है, ठीक है। तो इस तरीके से ये आईब्रोज़ को बनाए जाते हैं। अब मैं यहाँ पर स्टार्ट करूँगी eye makeup. तो eye makeup के लिए मैंने यहाँ पे ये वाला कंसीलर लिया है। आपको अगर कोई भी प्रोडक्ट का परचेस करना हो तो लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप उस लिंक के थ्रू डेफिनेटली परचेस कर सकोगे। तो आज का जो eye makeup है बहुत ही ब्यूटीफुल eye makeup होने वाला है। आज मैं आप लोगों को हेलो eye makeup सिखाऊंगी, जो कि बहुत ही सिंपल से स्टेप से आप अचीव कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे फर्स्ट मैंने यहाँ पे ये वाला लाइटर ऑरेंज शेड लिया है और उससे क्रीज पे अप्लाई करूँगी। आपको बैक एंड फोर्थ करते हुए आपको अच्छे से ब्लेंडिंग करना है, ठीक है। आप जैसे देख पा रहे हो कि मैं किस तरीके से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। आपको थोड़ा सा टाइम लेना है और eye makeup में अच्छे से ब्लेंडिंग करनी है, जिससे कि आपका eye makeup जो है बहुत ही flawless तरीके से टर्न आउट होगा, ठीक है। आप देख सकते हो। तो अब मैं यहाँ पे आउटर कॉर्नर पे ये वाला शेड अप्लाई कर रही हूँ और धीरे धीरे मैं इसे सर्कुलर मोशन में ब्लेंड करती हुई चलूँगी, जिससे कि हम जो हम अपना eye makeup look create करना चाहते हैं उससे हम बहुत आसान तरीके से क्रिएट कर पाएँ। तो आउटर कॉर्नर पे मैं अच्छे से एक डेप्थ लाने के लिए मैं पहले कलर को वहाँ पे प्लेस करके फिर उससे ब्लेंड कर रही हूँ। सेम आपको भी वैसे ही करना है, ठीक है। अब मैं इनर कॉर्नर पे भी सेम तरीके से कलर को ब्लेंड कर रही हूँ एंड आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी तरीके से हमारा हेलो eye makeup जो है वो टर्न आउट होने वाला है, क्योंकि बीच का जो लीड का जो एरिया है वो हमारा गैप रखा है हमने, क्योंकि वहाँ पे हम अभी शिमर आई शेडो को प्लेस करेंगे, ठीक है। तो इस eye makeup को ही हेलो eye makeup कहते हैं, जो कि बहुत ही सिंपल होती है। अगर आप एक बिगनर हो तो आपको ये eye makeup करने में कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं होगी, बहुत आसान तरीके से मैंने आपको समझाया है, तो आपको इसी तरीके से कर लेना है। जैसे कि आप देख पा रहे हो एंड काफ़ी पॉपअप दिखती है इस तरीके की eye makeup. किसी भी ओकेशन में आप इस eye makeup को कर सकते हो, काफ़ी अच्छी लगेगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फिंगर की हेल्प से शिमर को प्लेस कर रही हूँ, बहुत अच्छी तरीके से फील हो जाती है फिंगर की हेल्प से। आपको भी सेम टेक्निक को यूज़ करना है। अब मैं यहाँ पे एक्सेस पाउडर को जो हमने बेकिंग किया था उसे रिमूव करूँगी, ताकि जो भी फॉल आउट हुआ वो अच्छे से क्लीन हो जाए। तो इस तरीके से हमारा जो eye makeup है वो कंप्लीट हो चुका है लगभग। अब मैं लोअर लैश लाइन पे सेम ब्राउनिश शेड को प्लेस कर रही हूँ एक स्मॉल ब्रश की हेल्प से, और हमारा जो eye makeup है वो आज कंप्लीट होने वाला है। तो आप देख सकते हो इस तरीके से आपको ब्लेंड कर लेना है। तो गाइज़ मेरा जो eye makeup है वो कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा और कॉन्टूरिंग कर रही हूँ, क्योंकि मुझे थोड़ा सा कॉन्टूरिंग कम लग रहा था, तो इस वजह से मैंने यहाँ पे पाउडर कॉन्टूरिंग किया है। आपको भी अगर लगता है कि आपने कोई प्रोडक्ट को कम अप्लाई किया तो आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या फिर ज़्यादा अप्लाई कर सकते हो। लास्टली मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पाउडर ब्लश अप्लाई किया है, जिससे कि हमारा जो चीक्स है बहुत ही अच्छी तरीके से फिलर लगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ब्लश अप्लाई कर लिया और लास्टली मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ हाइलाइटर। हाइलाइटर अप्लाई करने से काफ़ी ज़्यादा ग्लोई आपका मेकअप लगता है, आप देख सकते हो। तो इस तरीके से आपको अप्लाई कर लेना है चिक्स पे, ब्रिज ऑफ द नोज़ पे, ब्रॉ बोन पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फॉल्सेस अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपको फॉल्सेस अप्लाई नहीं करना आता है तो मैंने चैनल पे ऑलरेडी वीडियोस अपलोड किया है, आप डेफिनेटली चेक कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम अप्लाई करेंगे लिपस्टिक। तो लिपस्टिक के लिए आज बहुत ही ब्यूटीफुल सा कॉम्बिनेशन मैं ट्राई करने वाली हूँ, आप लोग ध्यान से देखिए। और अगर आप लोग की कोई रिक्वेस्ट हो तो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हो, मैं आप लोग के रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग वीडियोस को बनाने की कोशिश करूँगी। और ये makeup tutorial आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको सिखाया कि किसी भी पार्टी फंक्शन के लिए आप खुद से घर पे किस तरीके से तैयार हो सकते हो। बहुत ही कम बजट में ये सारे प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएंगे। तो ये है मेरा final finish look. I hope कि आज का वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो को पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you so much मेरे वीडियो।